जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार dj sir classes पर। और मैं आपको पढ़ाऊंगा मैथमेटिक्स, और मैथमेटिक्स में मेरा वादा है कि दिल्ली मेट्रो कांस्टेबल परीक्षा में 15 में से 15 नंबर मैथ्स में आपके मैं पक्के करवा दूंगा। मैं यहाँ पर दिल्ली पुलिस प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन है वो सारे आपके साथ डिस्कस करूंगा। ये जो बचे हुए दिन हैं, अंतिम आपके बहुत महत्वपूर्ण दिन है, इसमें हम दिवाली की तैयारी तो करेंगे करेंगे, लेकिन दिवाली तैयारी के साथ साथ हम लोग हमारे एग्जाम की तैयारी भी करेंगे और कोशिश करेंगे कि पंद्रह में से पंद्रह नंबर तो पक्के हो जाए। तो अगर आप इन सारे सेट पेपर को आपके लगातार कर रहे हो, ठीक है ना, आप चैनल से लगातार जुड़े हुए हो और एग्जाम से पहले आपने ये सारे सेट लगा के गए हो, तो पक्का है आपका कोई भी जो है पंद्रह में से पंद्रह नंबर नहीं रोकने वाला है। तो फटाफट जो है क्लास से जुड़ जाइए और जो है हम लोग स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास बहुत ही शानदार और बहुत ही आपके पास इंटरेस्टिंग होने वाली है, ठीक है ना, क्योंकि हम लोग मैथमेटिक्स के वे क्वेश्चन लगाने वाले हैं जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में आ चुके हैं। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, ज्यादा समय नहीं लगाते हैं और जो है फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं आपका। उस समचतुर्भुज का क्षेत्रफल है ना वर्ग सेंटीमीटर में कितना होगा जिसकी भुजा 10 सेंटीमीटर और छोटा विकर्ण जो है वो 12 सेंटीमीटर है, है ना, ये आपका क्वेश्चन है। तो चलो अभी जो है ये आपका समचतुर्भुज है, तो ये रहा आपका समचतुर्भुज और इस समचतुर्भुज को जो है अपन आपके देखते हैं। ये आपका रहा समचतुर्भुज। अब क्या बोल रहा है कि इस आ, की आपके पास क्या है, भुजा जो है वो कितनी है, 10 सेंटीमीटर है। तो ये भी आपके पास 10 होगी, ये भी 10 होगी, ये भी 10 होगी और ये भी 10 होगी। क्लियर। अब देखो क्या बोल रहा है कि छोटा विकर्ण 12 है। अच्छा देखो ये आपके पास जो है छोटा विकर्ण है, ये आपके पास छोटा विकर्ण है, ये आपके पास छोटा विकर्ण है और हम्म ये आपके पास क्या छोटा विकर्ण है और ये आपके पास क्या है, बड़ा विकर्ण है। ठीक है, ये एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, राइट एंगल बाइसेक्ट कर रहे हैं, है ना। इसको कहते हैं लंब समद्विभाजन करना। तो लंब आपके पास परपेंडिकुलर भी है और अपने आप को एक दूसरे को दो बराबर भागों में बांट रहे हैं। अब अगर यहां से लेकर यहां तक 12 है तो कंफर्म है कि ये आपके पास 6 होगा और ये भी आपके पास 6 होगा। क्लियर। अब आप देखो यहां पर जो है आपको एक पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हो। ये आपके पास क्या एक राइट एंगल नजर आ रहा है आपको। तो अब आप बताओ अगर ये 10 है और ये 6 है तो हमें ट्रिपलेट्स नजर आ रहे होंगे और ट्रिपलेट्स में आपके पास ये कितना हो जाएगा, बोले ये 8 हो जाएगा गुरुजी, है ना। तो आप बताओ अगर ये 8 है, है ना, तो फिर ये भी 8 होगा। बोले हाँ, अगर ये 8 है तो ये भी 8 होगा, है ना। तो अभी आप देखना यहाँ पर यहां से लेकर यहां तक आपके पास 12 है और यहां से लेकर यहां तक कितना हो गया, 16 हो गया, है ना। मतलब आपके पास देखो D1 जो कि बड़ा विकर्ण होता है उसका मान भी आ चुका है, D2 जो कि छोटा विकर्ण होता है उसका मान भी आ गया। D1 बड़ा विकर्ण जो है वो आपके पास 16 आया है, छोटा विकर्ण जो है वो आपको 12 दिया हुआ है। अब अगर बोलता है कि इसका एरिया निकालो, है ना, इसका क्षेत्रफल निकालो, तो बड़ा आसान है। इसका एरिया क्या होता है, इसका एरिया होता है एक बटा दो डी वन और डी टू, ठीक है ना। तो कुछ नहीं करना है आपको, ये आपके पास एक बटा दो और क्या किया आपके पास D1 की वैल्यू 16 और इसका मान कितना हो गया 12। तो यहां से आपके पास कैंसिल आउट कर दो तो ये आपके पास कितना हो गया छह बार, और इसको इससे गुणा करोगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी 96। ये वाला विकल्प जो है हमारा राइट होगा, बाकी विकल्प जो है वो गलत हो जाएंगे। ये पहला क्वेश्चन है, है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, मेंसुरेशन में आपने ये जो फॉर्मूला है लगभग सारे पढ़ के जाने हैं। आप ध्यान रखना यार, क्वेश्चन तो एक अलग बात है, लेकिन वो क्वेश्चन देखने के बाद आपने क्या करना है, उस क्वेश्चन से आपने क्या समझना है, ये बहुत जरूरी है। अभी आप देखना इस क्वेश्चन को देखो, इस क्वेश्चन में बेसिकली हुआ क्या, बोले गुरुजी इस क्वेश्चन में आपके फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आया, मतलब बहुत ज्यादा लॉजिक नहीं लगाया उसने, उसने सिंपल आपको क्या दिया, एक विकर्ण दिया, एक साइड दी और आपसे कहा कि समचतुर्भुज का एरिया निकाल के दे दो। तो इसका मतलब क्या है, आपके जितनी भी मेंसुरेशन में जितने भी आपके पास ज्योमेट्री है उन सब के फॉर्मूला आपको सबसे पहले याद होने चाहिए। अगर आपको फॉर्मूला याद है ना तो पक्का अगर वहां पर कोई क्वेश्चन आया ना तो वो आप कर लोगे, लेकिन अगर मान लो आपको फॉर्मूले सारे याद नहीं है और वहां पर यहाँ इस टाइप से कोई क्वेश्चन निकल कर आ गया ना तो फिर आप गच्चा खा जाओगे। अभी आज आज की रात को आपके क्या है सारे के सारे सूत्र आपने याद करने हैं, ठीक है ना। तो इस चीज का मतलब ये है, प्रैक्टिस सेट का मतलब समझाता जाऊंगा मैं आपको हर क्वेश्चन के बाद आपने करना क्या है, है ना। इसीलिए आपके ये सेशन लाइफ चेंजिंग सेशन होने वाला है अगर आप इसको ज्वाइन कर रहे हो तो। अभी आप देखिए question number second, question number second क्या बोल रहा है कि तीन वस्तुओं को प्रति वस्तु 200 रुपए के मूल्य में खरीदा जाता है। वेरी गुड भाई साहब, तीन वस्तुएं 200 रुपए अब हर वस्तु पे दिए आपने और खरीद लिया। तो आप बताओ अगर 200 रुपए आपने एक और फिर दूसरे भी 200 रुपए और तीसरे भी 200 रुपए, तो टोटल खरीद आपके 600 रुपए की हुई होगी कि नहीं होगी? आप बोलोगे यस सर, इस हिसाब से तो हुई होगी, है ना। अब क्या बोल रहा है कि उसमें से एक को इतने प्रतिशत की हानि पर बेच दिया जाता है। बहुत अच्छी बात है। एक को आपके पास क्या है, साढ़े बारह प्रतिशत की हानि पर बेच दिया जाता है, मतलब लॉस हो गया। तो इस पर जो है आपको 12.5 प्रतिशत का लॉस हो गया है ना, 12.5 प्रतिशत का क्या हो गया, लॉस हो गया, हानि हो गई है, है ना। अब क्या बोल रहा है, अन्य दो वस्तुओं को उस मूल्य पर बेचा गया हो जिससे पूरे सौदे में 20% का प्रॉफिट हुआ हो, है ना, पूरे आपके सौदे में 20% का प्रॉफिट हुआ हो। तो आप बताइए दो वस्तुओं पर होने वाला लाभ प्रतिशत क्या है? तो बाकी की जो दो वस्तुएं हैं, अगर आपको पूरे सौदे पर 20% का प्रॉफिट चाहिए तो इसका मतलब यह है कि अब जो दो वस्तुएं बची है वो इस लॉस को कंपनसेट करेगी, ये जो हानि हुई है ना उसको कंपनसेट करेगी और आपके पास क्या है, आपको 20% का प्रॉफिट दिलाएगी। अच्छा ये बताओ, अगर आप 20% का लाभ चाह रहे हो तो फिर आप, आप चाह क्या रहे हो, 600 का 20%। अब आप देखना 1% और 10% कॉन्सेप्ट आपके टिप पर होना चाहिए। अगर आपने नहीं सीखा है ना तो सीखिए, है ना। 1% कॉन्सेप्ट और 10% कॉन्सेप्ट।
मैंने परसेंटेज पूरा बेसिक पढ़ाया हुआ है, है ना, आपके dj sir classes के dj sir classes के यूट्यूब चैनल के ऊपर आपके प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। अगर आपने एक परसेंट और आपके दस परसेंट का कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ा है ना, तो भाई पहले जाओ उसको पढ़ कर आओ, है ना, वो बहुत जरूरी है, उसके बिना काम नहीं चलना। आप बताओ ये क्या है, आप बोलोगे गुरुजी this is ten percent, है ना, तो इसका डबल करते से ट्वेंटी परसेंट हो जाएगा। बोले हाँ गुरुजी, तो एक सौ बीस, इसका मतलब आपको प्रॉफिट कितना चाहिए? बोले हमें एक सौ बीस रुपए का प्रॉफिट तो चाहिए ही चाहिए इस व्यापार में, है ना, एक सौ बीस का प्रॉफिट तो चाहिए ही चाहिए इस व्यापार में। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अब आप बताओ एक सौ बीस रुपए का प्रॉफिट आप दो वस्तुओं को बेचने पर लोगे, एक वस्तु पर तो लॉस हो गया, निकाला आपने टोटल पर है, तो इसका मतलब उसका लॉस अब ये कंपनसेट करेगा, है ना। और ये लॉस कितना हुआ है? बोले साढ़े बारह परसेंट का। अब वापस फिर देखो इसका साढ़े बारह परसेंट निकालेंगे तो दुनिया जानती है आपके पास क्या है, सौ का साढ़े बारह साढ़े बारह होता है, तो दो सौ का साढ़े बारह साढ़े बारह और साढ़े बारह पच्चीस होगा, है ना। तो आंसर आपके पास कितना, पच्चीस, ठीक है, ये आपके पास क्या है पच्चीस, इसका मतलब ये पच्चीस <laughs> लॉस लेके बैठा हुआ है, है ना। तो ये पच्चीस भी इसमें ओवरकम हो जाएंगे, ये प्लस आपके, मतलब अब आपको क्या चाहिए, आपको 145 चाहिए, है ना, 145 आपको चाहिए, तब जाकर आप पूरे सौदे पर, आप पूरे सौदे पर 20 प्रतिशत का आपके लाभ ले पाओगे, है ना। तो आप बताओ 145 आपको कितने पे लेने हैं? बोले अब तो 400 पे चाहिए ना सर, एक तो हो गया, एक पे तो लॉस हो गया ना, बाकी आपके पास क्या बची दो, और दो की कॉस्ट प्राइस कितनी है? बोले 200 और 200 400, है ना। तो हम ये देखना चाहते हैं कि ये बेसिकली आपके 400 का कितना प्रतिशत है, बस ये पता कर लिया 145 400 का कितना परसेंट है, बेसिकली हमें चाहिए कितना, है ना। तो ये आपके पास क्या है आउट, और इसको जो है हम करेंगे तो ये आपके पास कितना होगा, चार तिया बारह और दो आपके पास पच्चीस, चार छंग आपके पास, और ये टू फाइव, तो कितना हो जाएगा आपके पास छत्तीस पॉइंट आपके टू फाइव परसेंट, है ना। तो आप देखो मान कितना दे रखा है, ये रहा आपके पास ये वाला विकल्प, ऑप्शन नंबर तीन जो है वो दिख रहा है, बाकी विकल्प आपके पास क्या हो गए, गलत हो गए। हमें कितना चाहिए होगा, हमें ये लेकर आना पड़ेगा उस कॉस्ट प्राइस का, तब जाकर हम ये एक सौ पैंतालीस रुपए वसूल पाएंगे, तब जाकर हमें आपके क्या है पूरे सौदे पर फायदा होने वाला है, कितना आपके बीस प्रतिशत का फायदा होने वाला है। बहुत प्यारा क्वेश्चन था, है ना, प्रॉफिट एंड लॉस का था, है ना। तो इसका मतलब प्रॉफिट एंड लॉस आपको पढ़ के जाना है, दबा के पढ़ के जाना है, है ना। अगर आपने प्रॉफिट एंड लॉस नहीं पढ़ा है ना, dj sir classes के यूट्यूब चैनल के ऊपर पढ़ा हुआ है, वहां जाइए और आपके पास क्या है पढ़िए। चलिए अभी हम बात करते हैं अगला question, next question number third.
और क्या पूछ रहा है कि बी की तुलना में ए पांच गुना कार्यकुशल है, है ना। बी की तुलना में ए, तो ये हमारे ए भैया हैं और ये हमारे बी भैया हैं, हम इनकी क्षमताओं पर बात कर रहे हैं, है ना। अब बोल रहा है बी की तुलना में ए पांच गुना कार्यकुशल है, तो ये पांच कैपेसिटी और इसकी वन कैपेसिटी है। अच्छा बताओ, आपको पता होना चाहिए क्षमता जो है वो कार्य समाप्ति में लगे दिनों के बीच में रेसिप्रोकल रिलेशन होता है। जिसकी कैपेसिटी ज्यादा होगी वो उस काम को कम कर खत्म करने में कम समय लेगा, और जिसकी कैपेसिटी कम होगी वो एक निश्चित काम को करने में ज्यादा समय लेता है। ये नॉर्मल सी बात है। तो अगर मान लो मैं आपके पास क्या है यहाँ पर इनके दिनों का अनुपात निकालूं तो दिनों का अनुपात इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, है ना। तो रेसिप्रोकल का मतलब क्या हुआ, एक, और ये आपके पास क्या है पांच हो जाएगा। अगर क्षमताओं का अनुपात ये है तो दिनों का अनुपात ये होगा, मतलब जिसकी पांच कैपेसिटी होगी वो भैया जी एक दिन में कर देंगे, जिसकी एक कैपेसिटी होगी उन्हें पांच दिनों में काम समाप्त करने में लगेगा। अब बताओ दिनों के बीच में आनुपातिक अंतर कितना है, आप बोलोगे गुरुजी चार का। अभी क्या बोल रहा है, ए एक कार्य को पूरा करने में बी से बावन दिन कम लेता है। तो देखो अंतर यहाँ कितना है चार, और वो अंतर वहां कितना दिख रहा है, बोले गुरुजी बावन का, फिफ्टी टू का। तो एक अनुपात पे कितने का दिखेगा, बोले एक अनुपात पे आपके तेरह का दिखेगा। अब आप बताओ एक अनुपात पे अगर तेरह का दिखेगा तो आपके एक कितने दिनों में काम निपटा रहा है, बोले गुरुजी तेरह दिनों में। बी कितने दिनों में काम निपटा रहा है, बोले गुरुजी आपके पास क्या है पैंसठ दिनों में। ठीक है, अब आपसे क्या बोल रहा है, आपसे कह रहा है कि यदि दोनों एक साथ कार्य करें तो वह कार्य कितने दिनों में पूरा हो जाएगा। इससे बढ़िया बात तो हो ही नहीं सकती, है ना। अगर ये दोनों एक साथ काम करें तो आप ध्यान रखना, दोनों को यदि एक साथ काम करवाना है ना तो सबसे पहले आपको लाना पड़ेगा क्या, आपको लाना पड़ेगा कि यहाँ पर आपके टोटल वर्क कितना है। तो टोटल वर्क आप कैसे निकालते थे, एलसीएम से। कैसे निकालेंगे, बोले गुरुजी आपके पास क्या हो गया पैंसठ इसका एलसीएम। अब आप बताइए कैपेसिटी की बात करें अगर इसकी, तो इसकी कैपेसिटी कितनी हो जाएगी पांच, हमें पता है। इसकी कैपेसिटी कितनी हो जाएगी, इसकी कैपेसिटी एक। दोनों साथ मिलके काम करेंगे तो कितना काम निपटाएंगे आपके पास छह, है ना। तो अभी आपके दोनों साथ छह काम कर रहे हैं तो पैंसठ काम को करने में कितना समय लेंगे, बोले गुरुजी पैंसठ बटा छह, है ना, इतने दिन लेंगे ये दोनों काम को समाप्त करने में, है ना। और इस हिसाब से देखा जाए तो कितना हो जाएगा, दस सही पांच बटा छह दिन, दस सही पांच बटा छह दिन। तो ये गलत विकल्प है और ये वाला विकल्प आपके पास क्या है, राइट हो जाएगा, है ना। बाकी के जो है सेकंड नंबर विकल्प जो है वो एक सार्वभौमिक सत्य होगा, है ना, अटल सत्य होगा, और ये आपके पास क्या है, राइट ऑप्शन होगा, बाकी वाले जो है वो गलत हो जाएंगे। ठीक है, तो टाइम एंड वर्क के बेसिक आपको आना चाहिए। ये इतना बड़ा क्वेश्चन नहीं था, बहुत भारी भरकम प्रश्न नहीं था, बड़ा आसान प्रश्न था, है ना। तो टाइम एंड वर्क का भी बेसिक आप पढ़ के जाओगे, अगर आपने नहीं पढ़ा है ना तो अभी रिवाइज करना चालू कर दो, बहुत जरूरी है। अच्छा, क्वेश्चन नंबर फोर देखो, वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जिसे इन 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 से विभाजित करने पर समान शेष शेषफल दो प्राप्त होता है, है ना। आप देखो इस क्वेश्चन का मतलब अगर समझ में आ गया ना तो क्वेश्चन समझ में आ गया। ये कहना चाह रहा है कि भैया जब हम इसका भाग इसमें लगाएंगे ना तो दो शेषफल बचेगा, अगर हम इसका भाग इसमें लगाएंगे तो दो शेषफल बचेगा, अगर मैं इसका भाग इसमें लगाऊंगा ना तो दो शेषफल बचेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं इन ऑप्शंस में से दो कम कर दूं तो इनका भाग पूरी पूरी बार चला जाएगा। बोले हाँ चला जाएगा, फिर दो शेषफल नहीं बचेगा, है ना। तो आप एक बात बताओ, अगर मैं इसमें से दो कम कर दूं तो कितना बचेगा? बोले गुरुजी ये पहला विकल्प जो है ना वो आपके पास कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा। दूसरा विकल्प कितना हो जाएगा? बोले दूसरा विकल्प सर ये हो जाएगा। तीसरा विकल्प कितना हो जाएगा? बोले गुरुजी ये हो जाएगा। चौथा विकल्प कितना हो जाएगा? चौथा विकल्प गुरुजी ये हो जाएगा। सारे विकल्प ले लिए। डिविजिबिलिटी रूल आप पढ़कर जरूर जाना। अगर आप दिल्ली पुलिस कांस्टेबल बनना चाहते हैं, मतलब अगर दिल्ली पुलिस में एज ए कांस्टेबल आप सेवा देना चाहते हैं और आपका ड्रीम जॉब है, मतलब आपने सोच लिया है कि नहीं यार मेरे को तो भाई साहब इस वैकेंसी में आपके कांस्टेबल बनना ही बनना है, है ना, तो मैं आपसे कहता हूं आपके डिविजिबिलिटी रूल जो है वो पक्के पक्के याद करके जाना। ध्यान रखना, इस वीडियो के दौरान मैं बहुत सारी चीजें आपके क्या है ओपन करने वाला हूँ, बहुत सारी छोटी छोटी बातें और छोटी छोटी आपके टिप्स आपको दूंगा। इन टिप्स को ध्यान में रखकर आप कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा अचीव कर सकते हैं, है ना। तो अभी आपको एक बात पता लग गई, तो नोट कर लो कि आपके पास डिविजिबिलिटी रूल रट के जाने हैं, इनकी प्रैक्टिस करनी है। अब देखो <clears throat> इसके फैक्टर देखते हैं अपन, इसके फैक्टर कितने हो गए, तीन और चार, पहले तीन चार। अब तीन की डिविजिबिलिटी क्या कहती है कि दिए गए अंकों के योगफल में यदि तीन का भाग जाएगा तो संख्या आपके पास तीन से डिविजिबल है, है ना। अब आप बताओ छह और तीन नौ, बोले यस। आपके आठ चार बारह, बोले यस, लेकिन ये दो में नहीं जाता इसलिए ये विकल्प हो ही नहीं सकता, तो सेकंड नंबर का ऑप्शन तो आउट, है ना। आप ध्यान रखना बारह का भाग जाने के लिए तीन और चार से अलग अलग भाज्य होना जरूरी है, तब जाकर वो संख्या जो है वो बारह से कंप्लीट डिविजिबल होगी। अगर तीन से डिविजिबल नहीं है तो वो बारह से भी डिविजिबल नहीं होगी, चार से डिविजिबल नहीं है तो वो आपके बारह से भी डिविजिबल नहीं है। अच्छा, तीन की डिविजिबिलिटी मैंने बता दी आपको कि दी गई संख्या के अंकों के योगफल में यदि आपके क्या है तीन का भाग चला जाता है तो वह संख्या तीन से डिविजिबल है। और फोर की डिविजिबिलिटी बड़ी आसान कि अंतिम दो अंकों से मिलकर बनी संख्या, मतलब टेन प्लेस और यूनिट प्लेस से जो भी नंबर बन रहा है ना, वो यदि चार की टेबल में आता है या उसमें चार का भाग जाता है तो संख्या में भी चार का भाग जाएगा। आपको लगता है थर्टी चार की टेबल में आता है ना गुरुजी, आउट हो गया।
आपको लगता है दस चार की टेबल में आता है, बोले ना गुरुजी आउट हो गया, तीसरा विकल्प भी आपके पास आउट हो गया। अब बचा क्या, बोले एक ही विकल्प बचा। अब देखो चार और दो छह, तीन से डिविजिबल है, इसमें चार का भाग जाता है, मतलब ये कंप्लीट बारह से डिविजिबल है, तो हमारा राइट जो है वो ये होगा, ठीक है। अभी आप अगर ऐसे नहीं करना चाहते हो ना इस क्वेश्चन को, तो आप यूं भी लगा सकते हो यार, है ना। आप देखो इसको करने का कन्वेंशनल तरीका क्या होता है कि इन सब का एलसीएम निकालो और जो एलसीएम होगा उसमें जब इनका भाग लगाओगे तो पूरी पूरी बार भाग जाएगा, और अगर उस एलसीएम में आप दो जोड़ दोगे ना तो फिर आपके पास क्या है, वो संख्या में जब इनका भाग लगाओगे तो हर बार दो शेषफल बचेगा। ये नॉर्मल आपके पास बेसिक है इसका, है ना। अब आप बताओ, मैं यहाँ पर इसका एलसीएम निकाल रहा हूँ। अब एलसीएम निकालने के लिए क्या करते हैं, सबसे बड़ी वाली संख्या पकड़ते हैं। एलसीएम निकालने के लिए हम सबसे बड़ी वाली संख्या पकड़ते हैं, है ना। और हम देखते हैं कि अगर इसकी टेबल में बोलता हूं तो इसकी टेबल में जो आता है नंबर वो इनसे डिविजिबल होना चाहिए। अच्छा, टेबल में आएगा तो पैंतीस से तो डिविजिबल होगा ही होगा, है ना। अब देखो यहाँ विकल्पों को देख लो यार, यहाँ विकल्प अगर हम देखें तो यहाँ पे सबसे छोटा विकल्प जो आ रहा है आपके पास कितना, दो सौ बारह आ रहा है, जो वैसे ही फ्लॉप हो गया था क्योंकि आपके पास दो दो चार एक पांच तीन से डिविजिबल नहीं था इसलिए। तो हम बात करते हैं आपके पास दस बार बोलेंगे तो कितना हो जाएगा तीन सौ पचास, और पैंतीस दूनी सत्तर, तो प्लस आपके पास क्या सत्तर और जोड़ दोगे तो कितना हो जाएगा, ये चार सौ बीस हो गया। अब आप देखो चार सौ बीस जो है ना वो आपके पैंतीस से कंप्लीटली डिविजिबल, और इसके बाद अगला नंबर वही है, है ना। इसमें अगर दो जोड़ दूंगा तो ये आपके पास कितना हो जाएगा, चार सौ बाईस हो जाएगा। और आप देखो यहाँ चार सौ बीस जो है वो बारह से भी डिविजिबल है और आपके पास क्या इक्कीस से भी डिविजिबल है। चेक कर लो यार, है ना, तीन से भी डिविजिबल हो रहा है, चार से भी डिविजिबल हो रहा है, उधर इक्कीस में सात से भी डिविजिबल हो रहा है, तीन से भी डिविजिबल हो रहा है। तो इसका मतलब इसका रेस्पेक्टिवली एलसीएम जो है वो कितना हो जाएगा, फोर ट्वेंटी हो जाएगा, है ना। तो उत्तर आपके पास क्या है, ये वाला विकल्प होगा, बाकी विकल्प आप डंप कर दो, है ना। क्लियर है? तो इसका मतलब एलसीएम वगैरह वाला जो है ना वो आपको आने चाहिए। लसप और मसप आपको निकालना आना चाहिए। लसप क्या होता है, कैसे निकालते हैं, मसप क्या होता है, कैसे निकालते हैं, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। क्लियर? चलो अभी आप देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। एक चुनाव में दो प्रत्याशियों के लिए तीन अनुपात दस के अनुपात में मतदान हुआ, है ना। तो दो प्रत्याशियों को तीन दस के रेस्पेक्ट में आपके पास क्या है, उनको वोटिंग मिला। यदि आपके सभी मत वैध मत हैं, मतलब कोई भी अवैध मत नहीं है, सारे मत आपके पास क्या वैध मत है, ठीक है। <clears throat> यदि सभी मत जो हैं वो क्या है, वैध मत हैं, वैध मत हैं, और यदि विजेता प्रत्याशी को कितना मिल गया यार, बहुत सारे मिल गए, है ना। आपके पास कितना, एक लाख छप्पन हजार दो सौ मत मिले, तो आपके पास क्या है, कुल कितने मत डाले गए, टोटल आपके पास जो वोटिंग हुई वो आपको निकाल कर देना है। क्लियर? अच्छा मुझे एक बात बताओ, आपकी तीन दस के रेस्पेक्ट में अगर मान लो अनुपात वो, वो आपके पास क्या है, तीन अनुपात आपके दस के अनुपात में वोटिंग हुई है प्रत्याशियों को, तो पक्की बात है तीन वाला जो है वो हार गया होगा, दस वाला जो है वो जीत गया होगा।
बोले गुरुजी इसमें कौन सी बात है, तो नॉर्मल सी बात है। अच्छा जीतने वाले को आपके क्या मिला? बोले जीतने वाले को आपके one five six two zero zero मिले। अब आप सोचना कि अगर दस अनुपात पे ये मिला तो एक अनुपात पे क्या मिला होगा? बोले गुरुजी एक अनुपात पे ये मिला होगा, है ना। अब आप बताओ यदि एक अनुपात पे ये मिला होगा तो टोटल कितने मिले, टोटल कुल कितने मत डाले गए, तो कुल कितने डाले गए होंगे? यदि तीन अनुपात इसको दस इसको, तो तीन और दस कितना हो गया आपके पास तेरह, तो टोटल तेरह अनुपात या तेरह मत डाले गए हैं। तो ये आपके पास क्या है, इसको हम तेरह से आपके पास क्या है गुणा कर देते हैं और तेरह से गुणा करते से मान आ जाएगा, है ना। अभी गुणा करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, आप आराम से कर लोगे। लेकिन एक बात बताओ, आप बताओ जो भी रिजल्ट होगा उसमें जीरो आएगा? बोले यस जीरो आएगा, इसका मतलब ये गलत है, है ना। बात को समझना आप, मेरी फीलिंग समझना। अच्छा बताओ इस आपके पास क्या है, तीन को दो से गुणा करोगे तो यूनिट प्लेस अभी छह आएगा? बोले हाँ गुरुजी छह आएगा। अब ढूंढो साठ कहां पर है, जहां साठ है वही आंसर है, बाकी गलत है। यहां पर ये गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, ये आपके पास क्या राइट हो जाएगा, ठीक है ना। तो आंसर आपके पास क्या हो जाएगा, आंसर आपके पास ये होगा दो लाख तीन हजार साठ मत। कुल आपके पास जो वहां पर मत लगे वो ये थे two zero three zero six zero, है ना। तो ये वाला विकल्प आपका राइट हो जाएगा, बाकी वाले विकल्प तो मैंने गलत कर ही दिए। जिसको इसको गुणा करने का शौक चढ़ रहा हो ना वो बहुत आराम से करना, लेकिन हाँ एग्जाम हॉल में नहीं करना, है ना। एग्जाम हॉल में बिल्कुल भी गलती से भी किसी गुणा और किसी भाग के चक्कर में मत लगना, है ना, वरना वो तुम्हें बर्बाद कर देगा। पंद्रह में से पंद्रह क्वेश्चन, अगर पंद्रह में से पंद्रह नंबर लेने जा रहे हो ना और आपके दिमाग में पंद्रह में से पंद्रह है, तो फिर एटीट्यूड भी पंद्रह में से पंद्रह वाला ही डालना पड़ेगा उसमें, प्रैक्टिस भी आपकी वही होनी चाहिए। इसलिए इन वीडियोस को एक बार, दो बार, तीन बार, जितनी बार भी देख सकते हो देखिए। इन क्वेश्चन को जितने भी ट्रिकी और जितने भी फास्ट अप्रोच से आप ज्वाइन कर सकते हो, अटेंड कर सकते हो, वैसे अटेंड करें, है ना। और यहाँ जो मैं टॉपिक आपको बता रहा हूँ ना, उन टॉपिक को आप हल्का फुल्का पढ़ लें, जो जिससे मतलब तैयार कर लें, है ना। अगर आपने इससे पहले नहीं भी तैयारी की है ना, तो अब छोड़ो यार, जो हो गया सो हो गया, है ना। अब आप सोच रहे हो कि नहीं यार मेरे को कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा आउटपुट निकालना है, तो बस आप कसम खा लो कि यार डीजे सर की बात तो माननी माननी है। डीजे सर ने जो बोला है ना वो तो करना ही करना है, क्योंकि डीजे सर ने बोला हुआ है कि पंद्रह में से पंद्रह आपके नंबर मैथमेटिक्स में दिला देंगे यार, है ना, एक भी नंबर नहीं कटने देंगे। तो वो टॉपिक आप पढ़ के चल जाओ एग्जाम से पहले जो मैं बता रहा हूँ, है ना। बाकी फिर तो आप चिंता मत करो, है ना, आप हो और हम हैं फिर तो। अभी आप देखो दो धनात्मक संख्याओं के वर्गों का योगफल जो है वो इतना है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। मतलब पता है क्या बोलना चाह रहा है, ये बोलना चाह रहा है A square plus B square is equal to two four two six, ये आएगा, है ना। उनमें से एक संख्या जो है उसका वर्गमूल आपके पास क्या है, सात है। अच्छा बताओ अगर वर्गमूल सात है तो वह संख्या उनचास होगी कि नहीं होगी? बोले हाँ गुरुजी वह संख्या उनचास होगी, क्योंकि ये कह रहा है कि इसका वर्गमूल करोगे तो फिर सात आ जाएगा, it mean संख्या कितनी हो जाएगी उनचास। अब दुनिया जानती है यार उनचास का स्क्वायर कितना होता है, उनचास का स्क्वायर ये होता है।
बचे कितने? बोले बचे इस संख्या में से 25 बच गए। बचे कितने आपके पास? कितने? 25 बच गए। तो 25 का वर्गमूल निकालूंगा तो आपके पास कितना हो जाएगा? 5। तो इसका मतलब बाकी जो संख्या बी नंबर की संख्या है वो मेरी 5 है, है ना, वो संख्या 5 है। अब आप देखो 49 का स्क्वायर करो तो ये 2401 हो जाएगा, 5 का स्क्वायर करो 25 हो जाएगा, दोनों को जोड़ोगे तो आपके पास 24 26 हो जाएगा। और ये यही कह रहा था कि दो धनात्मक संख्याओं के वर्गों का योग, इसका मतलब क्या है, बीजगणितीय सूत्रों पर आधारित सिंप्लीफिकेशन के अंदर जो क्वेश्चन है ना वो आपने करना है। ये लगभग 8 से 12 सूत्र होते हैं, 8 से 12 सूत्र होते हैं, है ना। और ये आपके पास क्या सूत्र आपने बढ़िया से याद करने हैं, ए प्लस बी का whole square, A minus B का whole square, A square minus B square, A plus B की पावर 3, ए माइनस बी की पावर 3, है ना, A plus B plus C का होल स्क्वायर, है ना। इस तरीके से यदि जोड़ और आपके पास क्या गुणा हो तो घटाओ कैसे ज्ञात करेंगे, यदि घटाओ और गुणा याद हो तो जोड़ कैसे ज्ञात करेंगे, यदि आपके पास क्या है यहाँ पर जोड़ और आपके घटाव हो तो संख्या कैसे ज्ञात करेंगे। ये नॉर्मल अलजेब्रा, मैं आपको डीप अलजेब्रा की बात नहीं कर रहा हूँ। देखो आप कांस्टेबल एग्जाम में बैठने वाले हो तो अपना बीपी ना बढ़ाएं, ज्यादा तनाव ना लें, आपका पेपर बहुत लाइट आने वाला है, हर किसी के कहने में ना जाएं, है ना। बहुत नॉर्मल पेपर आने वाला है और बहुत नॉर्मल पेपर को आपने बहुत नॉर्मल तरीके से ही लेना है, है ना। अगर आप ज्यादा हाइपर हो जाओगे, ज्यादा टेंशन लोगे और प्रेशर में आके कुछ करोगे ना तो फिर मतलब बहुत अच्छा नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं यार कॉन्फिडेंस हो कि मैं भैया 15 में से 15 लाऊंगा मैथमेटिक्स में, तो चौड़े होके जाओगे, है ना, तो कंफर्म आप जो है छोटी मोटी समस्याओं को आपके पास आराम से फेस कर जाओगे, ठीक है ना, क्योंकि आप बिल्कुल लाइट होके जा रहे हो। तो देखो बहुत लाइट क्वेश्चन है, है ना। करना क्या है इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए कि जो बेसिक अलजेब्रा में आपके बेसिक एल्जेब्रिक फॉर्मूलाज हैं उनको आपको कमांड में लेना है और उनकी थोड़ी सी प्रैक्टिस बस, है ना। मैं समझता हूं आपके 4 से 5 घंटे अगर इस टॉपिक को दोगे तो ये इस टाइप के क्वेश्चन बहुत आराम से करो, और ऐसे क्वेश्चन आपको वहां देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, है ना। इस बात को गिठान बांध लो आप। अगला क्वेश्चन देखो आप तो यार, क्वेश्चन नंबर 7, ए ने 9000 रुपए की एक धनराशि 5% साधारण ब्याज की दर पर 3 वर्षों के लिए उधार ली। वेरी गुड, ले ली, है ना। यह धनराशि 7% साधारण ब्याज की दर पर 3 वर्षों के लिए बी को उधार दे दी। मतलब बहुत चालाक है यार, पैसा लिया और दूसरे पे दूसरे को दे दिया, मतलब पैसा इसने लिया और और फिर उसी पैसे को उसी समय काम पर भी लगा दिया, है ना, इस तरीके से। अब आप देखो समय तो कांस्टेंट है, बोले हाँ गुरुजी समय तो कांस्टेंट है, है ना। अभी 5% पर इसने लिया, 7% पर इसने लगा दिया, तो हर साल बताओ 2% का फायदा होगा कि नहीं होगा? बोले हाँ सर, 5 के मुकाबले 7 मतलब 2% का फायदा होगा हर साल, है ना। तो आपके पास क्या है, उसे प्राप्त होने वाला लाभ ज्ञात कीजिए, है ना। अब 3 वर्षों का, तो सालाना दो परसेंट, इसका मतलब तीन साल में कितना हो जाएगा, दो दो दो, मतलब छह परसेंट, है ना। तो आपको छह परसेंट का फायदा होने वाला है, यहां से साफ नजर आ रहा है इस प्रश्न को पढ़ने से। आप बताइए ये क्या है, बोले गुरुजी ये वन परसेंट है। मैं फिर बोल रहा हूं, अगर प्रतिशतता वाला चैप्टर आपका क्लियर नहीं है, आपने वन परसेंट और टेन परसेंट कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ा हुआ है कि क्या एक प्रतिशत और दस प्रतिशत का कॉन्सेप्ट क्या होता है, इसको आपके चार पांच चैप्टर में कैसे इस्तेमाल करते हैं, है ना, तो वो सीखने के लिए आप dj sir classes के यूट्यूब चैनल पर प्लेलिस्ट में अवेलेबल परसेंटेज वाले जो सारे कॉन्सेप्ट सारे टाइप है वो आप देखिए, और उसके अंदर भी आपके ये वाला कॉन्सेप्ट जरूर देखिए, ये दूसरी बार काम आ रहा है, है ना, इससे पहले भी एक क्वेश्चन आ चुका था। अच्छा अभी आप देखिए ये क्या है, बोले गुरुजी ये वन परसेंट वैल्यू है, है ना, वन परसेंट वैल्यू है तो इसका छह गुना कर दो तो नौ छंग चौवन, मतलब आपके पास कितना ये रहा चौवन, ठीक है, बाकी तो है ही नहीं ना यार, ये तो है ही नहीं। इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये पहला नंबर का विकल्प जो है वो हमारा राइट हो जाएगा, बाकी गलत होंगे। चलो आगे बात करते हैं यार, फटाफट आगे बात करते हैं, कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा, है ना। एक आयत की लंबाई जो है एक वृत्त की त्रिज्या का दो बटा पांच है, वेरी गुड, है ना। वृत्त की त्रिज्या एक ऐसे वर्ग की भुजा के बराबर है जिसका क्षेत्रफल ये है, है ना, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। बताओ अगर उस वर्ग का क्षेत्रफल ये है तो आपको पता होना चाहिए कि वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है, ए जो है वो ए स्क्वायर के बराबर होता है, भुजा के स्क्वायर के बराबर होता है। तो अगर मान लो मुझे भुजा चाहिए, है ना, अगर मुझे भुजा चाहिए तो क्या होगा, under root of A, under root of A, it means आपके पास क्या है फोर नाइन जीरो जीरो का अंडर रूट निकाल दो, तो ये कितना हो जाएगा सत्तर। अब रिवर्स चलते हैं। अच्छा अभी आपके पास क्या है, वृत्त की त्रिज्या ऐसे वर्ग के बराबर है जिसका आपके एरिया ये है, तो वृत्त की त्रिज्या कितनी हो गई, बोले सत्तर। वृत्त की त्रिज्या कितनी होगी सत्तर। अब आप बताइए वृत्त की त्रिज्या का अगर मैं आपके पास क्या है दो बटा पांच निकाल दूं तो मुझे क्या मिल जाएगा, बोले आयत की लंबाई मिल जाएगी गुरुजी, है ना, आयत की लंबाई मिल जाएगी, क्योंकि लैंग्वेज क्या बोल रही है, एक आयत की लंबाई वृत्त की त्रिज्या का दो बटा पांच है। तो एक बात बताओ सत्तर का पांचवा हिस्सा कितना हुआ, बोले चौदह सा, है ना, सत्तर का पांचवा हिस्सा भाग लगाओ ना इसका तो कितना हो जाएगा चौदह, और चौदह का डबल कितना हुआ, बोले अट्ठाईस, है ना, तो कितना हो जाएगा आपके सत्तर का दो बटा पांचवा कितना हो जाएगा, बोले गुरुजी अट्ठाईस हो जाएगा। तो लंबाई कितनी हो गई, बोले अट्ठाईस। इसके अलावा चौड़ाई ये दे रखी है, चौड़ाई कितनी है, बोले आपके पास कितना बीस। बस कुछ मत करो, आपके क्षेत्रफल निकालना है, क्षेत्रफल निकाल दो, तो क्षेत्रफल जो है अट्ठाईस का डबल करोगे तो कितना हो जाएगा, जीरो, है ना। और ये रहा आपका विकल्प जो सही विकल्प है, बाकी जो है वो गलत हो जाएंगे, है ना। तो ये गलत है, ये भी गलत है और ये भी गलत है। क्लियर? I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। बहुत नॉर्मल क्वेश्चन है। आप अगर इस क्वेश्चन को आपके ढंग से पढ़ोगे, दो तीन बार ढंग से पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसका वर्गमूल करेंगे तो भुजा आ जाएगी, मतलब सत्तर, सत्तर का दो बटा पांचवा हिस्सा, तो सत्तर का पांचवा हिस्सा कितना हुआ, बोले चौदह, और उसका दूसरा हिस्सा मतलब दो बटा पांच, तो कितना हो गया आपके पास अट्ठाईस, और दूसरा कितना दे रखा है बीस, अट्ठाईस को बीस से गुणा करोगे तो कितना हो जाएगा फाइव सिक्स जीरो, है ना। बात खत्म। ओरल क्वेश्चन है, बहुत नॉर्मल क्वेश्चन है, इससे इससे आसान कुछ नहीं हो सकता भाई साहब। क्या हुआ, रिपीट हो गया क्या क्वेश्चन? चलो हटाओ, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, है ना। तो अभी आप देखो अगला आ, हम बात करते हैं चीनी की कीमत में प्रति किलो जो है 25% की कमी होने के कारण राधा बारह सौ रुपए में आपके पास क्या है, बारह सौ रुपए में दस किलो अधिक चीनी खरीद सकती है। ऑब्वियसली भाव बात है यार, अगर मान लो भाव कम होगा तो और हमें पैसा वही खर्च करना है तो जो वस्तु है वो संख्या में ज्यादा आ जाएगी, वस्तु संख्या में ज्यादा आ जाएगी, है ना। तो अभी आप देखिए यहाँ पर कि चीनी की प्रति किलो मूल कीमत रुपए में ज्ञात कीजिए, ये निकालना है, है ना। अब एक बात बताओ यार, इसने क्वेश्चन दिया है और आपको दिया है और ये चाहता क्या कि आप इस प्रश्न को करके कांस्टेबल बन जाओ, है ना। तो इसका मतलब प्रश्न भी ऐसा ही देगा कि आप कांस्टेबल बन जाओ आराम से, है ना। आपको ये परेशान थोड़ी करना चाहता है ये। अच्छा, इस क्वेश्चन को करने के बहुत सारे तरीके हैं, है ना। इमरजेंसी में, आपातकाल लैंडिंग में सारे रूल रेगुलेशन फॉलो नहीं करते, मतलब आपातकाल लैंडिंग चल रही है यहाँ पे, और इमरजेंसी लैंडिंग अगर चल रही है ना, तो इमरजेंसी लैंडिंग के अंदर हम क्या करते हैं, ऑप्शंस यूज करते हैं। आपको क्या लगता है पैंतालीस का भाग बारह सौ में पूरी पूरी बार चला जाएगा क्या? बोले गुरुजी नहीं जा रहा, है ना। चालीस में जा रहा है? बोले हाँ गुरुजी जा रहा है। चलो एक बार चेक करते हैं। अगर बारह सौ रुपए में मार्केट में लेके गया और चालीस रुपए के भाव से आपके क्या है, मैंने चीनी खरीदी, तो कितनी चीनी आएगी? तो आप बोलोगे गुरुजी आपके पास तीस किलो चीनी आ जाएगी, है ना। कोई दिक्कत नहीं है यहां तक तो, है ना। अब देखो क्या बोल रहा है, चीनी के भाव में आपके पास क्या है, पच्चीस परसेंट की कमी हो गई, मतलब ये जो चालीस का भाव था ना, इसका चौथा हिस्सा कम हो गया, तो चालीस का चौथा हिस्सा करोगे आप तो दस, और दस कम करते से भाव तीस पे आके रुकेगा। अब आप बताओ बारह सौ रुपए लेके मैंने फिर भेजा और अब आपको तीस रुपए किलो के हिसाब से खरीदना है, तो अभी कितना हो जाएगा? बोले गुरुजी अभी आपके पास, तो आप बताओ इस पहले के मुकाबले में दस केजी चीनी आपने ज्यादा खरीदी कि नहीं खरीदी? बोले हाँ खरीदी। यही तो कह रहा है यार, दस किलो अधिक चीनी खरीदी, है ना। तो मैंने क्या किया, इधर ऑप्शन से भी उसको क्रॉस करवा लिया, है ना। तो आपके पास क्या है, उत्तर जो है वो ये राइट होगा। अब आपकी इच्छा करेगी नहीं गुरुजी ऐसे नहीं, बहुत गलत बात है, ऐसे तो नहीं करेंगे हम, क्योंकि अगर मान लो ये विकल्प इधर ज्यादा डीप में रहा तो, है ना, तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। अगर डीप में है तो आप इसको ऐसा करना ना यार, ऐसा कर लो। आप मुझे बताओ पच्चीस प्रतिशत को यदि मैं भिन्न में लिखना चाहूं तो क्या एक बटा चार लिख सकता हूं, है ना। आप बोलोगे यस सर लिख दो, एक बटा चार लिख सकते हैं। अब इस एक बटा चार का मतलब समझते हैं, है ना। ये आपके पास भाव है और ये आपके पास क्या है, कमी है। तो आप बताओ अगर चार का भाव रहा और एक कम होने वाला है तो अभी भाव तीन चल रहा है कि नहीं चल रहा है? बोले हाँ गुरुजी अभी तीन भाव, अभी तीन का भाव चल रहा होगा। तो क्या आप मुझे बता सकते हो कि अभी के हिसाब से ये कमी कितनी है, है ना। तो आप बोलोगे अभी के हिसाब से ये जो आपके पास कमी है ये एक बटा तीन है, है ना। अच्छा पर केजी पर देखो, पर केजी पर कितना फर्क पड़ा। आप देखो दस केजी ले या आपके पास कितना, आपके दस केजी बारह सौ, तो पर केजी आपके पास कितना एक सौ बीस। तो ये वाला हिसाब पर केजी पे निकाल लो आप तो, है ना। तो आंसर आपके पास कितना आ जाएगा, ये आपके पास आ जाएगा चालीस। तो ये आपके पास क्या होगा, मूल भाव। तो जब भी आपसे क्या है मूल कीमत पूछता है ना, तो मूल कीमत आप कैसे ज्ञात करोगे, मूल कीमत आप इस तरीके से ज्ञात करोगे कि ये आपकी मूल कीमत आ गई। अच्छा अगर ये आपके पास क्या है मूल कीमत नहीं पूछ के वर्तमान कीमत पूछता, तो वर्तमान कीमत में आपने कुछ नहीं करना था, वर्तमान कीमत में आपने इसका इस्तेमाल करना था, केवल प्रति किलो भाव से गुणा कर देना था इसको। जैसे कि 25% है ना, तो ये कितना हो गया वन फोर्थ, और इसको अगर मैं प्रति किलो भाव से आपके पास क्या है गुणा कर दूं तो कितना हो जाएगा ये आपके पास तीस, है ना। तो ये आपके पास क्या हो गया वर्तमान। तो ध्यान रखना ये जो चीनी वाले जो क्वेश्चन है ना, ये लगा के जरूर जाना, मतलब आपको लग जाना कि अभी मैं एग्जाम हॉल में घुसने वाला हूँ, उसके एक घंटा पहले, है ना, आपके प्रॉफिट एंड लॉस में से ये जो चीनी वाले क्वेश्चन है ना, ये जरूर करके जाना अगर आपकी बढ़िया कमांड नहीं है तो। और अगर आप इसकी बढ़िया कमांड है ना, तो मैं समझता हूँ इसको देखने की जरूरत है ही नहीं, है ना। तो आप इन क्वेश्चन को जरूर करके जाना। प्रतिशतता वाले प्रश्न, लाभ हानि वाले जो प्रश्न है, इस लाभ हानि वाले प्रश्न के अंदर से, है ना, ये आपके पास चीनी वाले जो है ना, ये इस तरीके के इस टाइप के क्वेश्चन करके जाना। ये मैंने जब पढ़ाया था तो उस वक्त आपके क्वेश्चन मैंने करवाए हुए हैं, आपको यूट्यूब पे फ्री क्लास से ये मिल जाएगी बहुत आसानी से, चैनल पे जाके आप सर्च कीजिएगा मिल जाएगा, ये कॉन्सेप्ट मिल जाएगा आपको। इसको मैंने बेसिक से भी करवाया हुआ है, है ना, क्योंकि बेसिक से भी करते हैं तो बड़ा आसान होता है। आप बेसिक से भी करके देखोगे ना इस क्वेश्चन को तो भी आपको मजा आ जाएगा कि यार गुरु जी इतना आसान क्वेश्चन है ना। लेकिन अभी हम ट्रिक याद करेंगे, केवल केवल ट्रिक याद रख रखी है अपन ने, तो फिर दिमाग से स्लिप होती है ट्रिक, और दिमाग से स्लिप होने के बाद फिर कुछ भी हवा नहीं लगता इसके। इसलिए आप केवल ट्रिक याद ना करें, आप पहले बेसिक की तरफ जाएं, फिर उसके बाद आप जो है ट्रिक की तरफ जाएं, फिर आपके पास क्या है हिट एंड ट्रायल मेथड की तरफ जाएं, है ना। सारे तरीके आपको आने चाहिए।
चलो क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। यदि किसी यदि किसी वृत्त की त्रिज्या में 10 प्रतिशत की वृद्धि की जाए तो उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? मतलब आप देखो परसेंटेज लॉबी का सबसे पॉपुलर क्वेश्चन है, इससे आसान कुछ नहीं हो सकता। आप देखिए 10 प्रतिशत की वृद्धि है ना, 10 प्रतिशत को फ्रैक्शन के फॉर्म में हम लिखते हैं कितना, एक बटा दस। अब आप बताओ 10 पर एक बढ़ाना चाहते हो तो कितना हो जाएगा, 11 है ना, 10 पर एक बढ़ाना चाहते हो तो 11। अब आप देखो यहाँ पर ये क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है वृत्त, और वृत्त में भी क्या ले रहा है, वृत्त का क्षेत्रफल। अच्छा आपको पता होना चाहिए कि इस तरीके से वर्ग करना है या घात तीन करना है, है ना। अगर यहाँ पर आयतन लिखा होता, सॉरी फिर वृत्त नहीं आता, फिर वहां पर कोई आपके सॉलिड ज्योमेट्री आती, तो सॉलिड ज्योमेट्री में वॉल्यूम की तरफ जाता, वहां मैं इसको पावर तीन करता। तो आप देखो वृत्त के क्षेत्रफल की बात करते हैं, वृत्त का क्षेत्रफल जो होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर. यस बोले यस गुरुजी। तो आप बताओ आपके पास ये तो कांस्टेंट है ना, बोले हाँ सर कांस्टेंट। तो अभी आपके पास ए अगर मैं बोलूं तो स्क्वायर प्रोपोर्शनल टू रेडी, बोले हाँ स्क्वायर प्रोपोर्शनल टू रेडी। मतलब आप देखो अगर यहाँ पर आपके पास ये है ना तो आप पावर दो करोगे, तो यहाँ पर भी क्या कर दोगे आप पावर दो कर दोगे, यहाँ पर भी आप पावर दो कर दोगे, इसका पावर दो करोगे तो 121 हो जाएगा, इसका पावर दो करोगे तो कितना हो जाएगा, 100 हो जाएगा। अब आप मुझे बताओ यार 100 के मुकाबले कितना हो गया, बोले 21 बढ़ गया, तो ये वृद्धि है, है ना। ये रहा आपका आंसर। 100 के मुकाबले कितना हो गया, बोले गुरुजी 21 बढ़ गया, तो ये क्या है आपके पास, वृद्धि है। अगर मान लो यहाँ कुछ ऐसी चीज देता जिसके फॉर्मूला में पावर तीन होता तो मैं इसकी पावर तीन कर देता। अगर यहाँ कुछ ऐसी चीज देता जो यहाँ फॉर्मूला देखने पर पावर फोर में आता तो मैं इधर पावर फोर कर देता। बात समझ रहे हो ना बात को? लेकिन मैं सच बता रहा हूँ बेचारा वृत्त से ज्यादा आगे गया ही नहीं। इसका मतलब ये भी चाहता है कि आप जो है कांस्टेबल बन जाओ, है ना, आपके पंद्रह में से पंद्रह आ जाए, इसीलिए तो ऐसे क्वेश्चन दे रहा है। अभी अगर मान लो आपके क्वेश्चन नंबर कटवाने होते ना, डाल देता इसमें कुछ बढ़िया सी बात, है ना, बिल्कुल तड़का लगाया था इसके ऊपर, तड़का लगते से आधे से ज्यादा बच्चे आपके पास क्या आउट हो जाते हैं। लेकिन इसको भी आपका विकेट नहीं लेना, है ना। ये भी चाहता है कि यार आप एग्जाम में जाएं और बहुत ही हंसी खुशी से प्रश्न कर लें, है ना, और वो प्रश्न आप तभी कर पाएंगे जब आप पढ़ कर जाएंगे। तो पढ़ना जरूरी है बाबू, है ना। अभी बिना पढ़े आप कुछ नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आप नहीं पढ़े हो ना तो पढ़ना चालू कर दो। अगर आपने रातें काली नहीं करी है ना तो रातें काली करना चालू कर दो, क्योंकि रातें काली करनी जरूरी है, है ना, वो तो होएगी, है ना। चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। एक दुकानदार अपनी वस्तु पर क्रय मूल्य से 20% अधिक मूल्य अंकित करता है, है ना? तो अभी आप बताइए, चलो कर दिया, मतलब सौ रुपए की कोई चीज थी, है ना, सौ रुपए की कोई चीज थी और आपने आपके एक सौ बीस रुपए उस पर लिख दिया, ठीक है। अब क्या बोलता है, उसमें से वह तीन चौथाई वस्तुओं को अंकित मूल्य पर बेचता है और शेष को आपके अंकित मूल्य से तीस परसेंट आपके छूट पर बेचता है। उसका लाभ स्लेश हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए, है ना। अब आप देखना इसमें हम क्या करेंगे, वस्तु और वस्तु का मूल्य। अब आप बोलोगे गुरुजी वस्तु नहीं पता हमें, तो आप क्या ऐसा कर सकते हो कि एक रुपए की एक वस्तु, तो अगर एक रुपए की एक वस्तु तो सौ रुपए की सौ वस्तु, तो यहाँ जो रुपए है वो वस्तु को डिनोट करेगा। बात समझ में आ गई? तो मैंने क्या मान लिया, मैंने मान लिया कि आपके पास वस्तु और प्रतिवस्तु मूल्य का परिमाण संख्यात्मक रूप से बराबर है। अलग अलग भी करोगे तो भी आपके कैलकुलेशन वहीं आके रुकेगी, लेकिन कैलकुलेशन को आसान बनाने के लिए हमने ऐसा कर दिया। तो इसका मतलब क्या है, अभी ये जो आपके पास अंकित मूल्य है ये वस्तुओं की संख्या को भी निरूपित करता है। आप बोलोगे हाँ गुरुजी, अब वस्तुओं की संख्या को भी निरूपित करता है। अब आप बताओ तीन चौथाई, तो इसका चौथा हिस्सा कितना हो जाएगा? बोले इसका चौथा हिस्सा जो है वो तीस होगा, और उसका तीन गुना कितना हो जाएगा? बोले नब्बे होगा। बाकी कितना बचेगा? बाकी बोले तीन। अब ये बोल रहा है ये तो हमने इतने में ही निकाला, जितना लिखा था उतने में निकाला, तो पक्की बात है नब्बे वस्तु यदि आपने लिखे हुए पे निकाली होगी तो नब्बे रुपए में निकली होगी। बोले सर ये भी कोई बताने की बात है गुरुजी, ये तो पता है ना हमको, है ना। अब क्या बोलता है कि ये जो है ना इस पर हमें थर्टी परसेंट आपके छूट देनी पड़ गई, हमको तीस प्रतिशत का डिस्काउंट देना पड़ गया। अब एक बात बताओ, जो देना पड़ गया, जो गया उस पर मत रखो, आपको तो जो मिला वो सोचो। तो आपको बताओ तीस परसेंट छूट देने के बाद कितना मिला होगा? बोले गुरुजी सेवेंटी परसेंट हमको मिला होगा। तो आप बताइए ये क्या है? बोले ये टेन परसेंट। दोबारा बोल रहा हूँ, ये क्या है? बोले ये टेन परसेंट है। और अगर मैं इस टेन परसेंट का सात गुना कर दूंगा तो आपके सेवेंटी परसेंट आएगा कि नहीं आएगा? आप बोलोगे यस सर आएगा। तो तीन का सात गुना सात के इक्कीस होता है। बोले हाँ गुरुजी। तो इसका जब मैं सेवेंटी परसेंट आपके निकाल के दूंगा तो वो आपके पास इक्कीस होगा, है ना। तो ये पैसा मिला और साथ में ये मिला, तो ये आपके पास इक्कीस इसमें जोड़ देते हैं। जोड़ते से कितना हो जाएगा? ये आपके पास ये हो जाएगा। अब आप बताओ इस सौ के मुकाबले आपके पास कितना ज्यादा है? आप बोलोगे गुरुजी ग्यारह प्रतिशत ज्यादा है, सॉरी ग्यारह ज्यादा है, और सौ के मुकाबले है इसलिए इसलिए इसको प्रतिशत कह सकते हैं। परसेंटेज की डेफिनेशन क्या होती है? परसेंटेज की डेफिनेशन यही तो होती है कि दुनिया में सौ पर किया गया हिसाब किताब प्रतिशत कहलाता है। जब भी कोई हिसाब किताब सौ पर किया जाएगा उसको हम क्या बोलेंगे? उसको हम परसेंटेज बोलेंगे। तो सौ पर आपके ग्यारह मिल रहा है इसलिए ये ग्यारह प्रतिशत ज्यादा है। तो उत्तर आपके पास क्या होगा? ग्यारह प्रतिशत का लाभ होगा। ये बाकी विकल्प जो है वो गलत हो जाएंगे। ठीक है, मजा आ रहा है ना? हाँ, मजा आ रहा होगा यार, क्यों नहीं आ रहा होगा? हम पढ़ाएंगे तो मजा आएगा आएगा यार आपको, है ना। ऐसा हो ही नहीं सकता हम पढ़ाएं और आपको मजा नहीं आए, क्योंकि जब तक किसी चीज में मजा नहीं आता ना उस काम को हम भी करना पसंद नहीं करते, है ना। और आप भी ऐसे काम मत किया करो। अगर आपको लग रहा है कि कांस्टेबल बनने में मजा नहीं है तो फिर छोड़ दो कांस्टेबल की तैयारी, फिर आप सब इंस्पेक्टर बनो, ऐसा ही बनो, है ना। अभी dj sir classes के यूट्यूब चैनल पर सविता मैम की हिंदी की क्लासेस चलती है, है ना। आप उन हिंदी की क्लासों को पढ़िए और फिर सब इंस्पेक्टर बनने का सपना देखिए, है ना। लेकिन अगर आपको कांस्टेबल बनने में मजा आता है तो फिर की बात है, फिर तो मैथ्स पढ़नी पड़ेगी आपको, है ना। अभी चलो हम बात करते हैं इस क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर तेरह। एन संख्याओं का एन संख्याओं का औसत आपके पास ये है, है ना, एवरेज वाला चैप्टर। यदि आपके पास क्या 75 संख्याओं में से प्रत्येक में पांच की वृद्धि कर दी जाए और शेष आपके पास संख्याओं में आठ की कमी कर दी जाए तो संख्याओं का नया औसत क्या होगा। अच्छा, पहले तो हम बात को समझते हैं यार, औसत का मतलब क्या होता है, है ना। अगर आपने औसत वाला चैप्टर पढ़ा है ना तो औसत का मतलब जरूर होता होगा। औसत का मतलब होता है सबका, है ना। औसत का मतलब क्या होता है, सबका। ये जितने लोग हैं ना एन लोग, उन सबका मतलब आपके छत्तीस है, छत्तीस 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 छत्तीस, है ना। अब अगर मैं औसत में आपके पास बढ़ाता हूं कुछ तो इसका मतलब है सबके मान में वृद्धि होगी। अगर मैं औसत में से कुछ घटाता हूं तो इसका मतलब है सबके मान में कमी होगी। मतलब अगर मैं कह रहा हूं कि आपके औसत एक से बढ़ गया तो इसका मतलब सबका मान एक बढ़ गया, है ना। अगर मैं कह रहा हूं औसत आपके एक से घट गया तो सबका मतलब एक से घट गया, है ना। अब आप देखो यहाँ एन संख्याएं दे रखी है, ये पता होनी बहुत जरूरी है यार, इसके बिना मामला डिसमिस हो जाएगा। और इसने हिसाब किताब क्या कर रखा है, सेवेंटी फाइव परसेंट, है ना। तो क्यों ना हम एन को सौ मान लें। बोले सर इससे बढ़िया बात तो हो ही नहीं सकती, एन को हम सौ मान ले तो इससे बढ़िया बात हो ही नहीं सकती। तो आप मुझे बताओ पिचहत्तर तो ये हो गए और बाकी कितने बचे, बाकी आपके पास इतने। अब आप देखो क्या बोल रहा है कि 75 परसेंट मतलब पिचहत्तर पर पांच का इंक्रीमेंट लगा। तो आप बताओ अगर एक पर पांच का इंक्रीमेंट लगा है तो सब पर पांच का इंक्रीमेंट लगा होगा। बोले हाँ गुरुजी, अभी आपने तो बताया कि औसत अगर बढ़ा तो सबका बढ़ता है, तो पिचहत्तर का पांच पांच बढ़ाया होगा हमने तो टोटल कितना बढ़ गया होगा? बोले टोटल इतना बढ़ गया होगा। अभी आप देखो इसको इससे गुणा कर दो तो कितना हो जाएगा आपके पास, पचम पच्चीस का पांच, है ना, और आपके पास कितना पांच सत्ते पैंतीस, पैंतीस और दो आपके पास कितना आ गया, है ना। अच्छा चलो इधर बात करते हैं अपन। अगर मान लो यहाँ पर आठ की कमी की होगी, मतलब ये बड़ा है, है ना, इतना बड़ा है, है ना। अब बोल रहा है आठ से कमी कर दी, वेरी गुड, आठ से कमी कर दी तो फिर आपके पास क्या है, ये माइनस के आपके पास होगी आठ। तो टोटल आप एक कमी देख लेते हैं, कमी कितनी होगी, तो कितनी कमी हो जाएगी आपके पास टोटल, बोले टोटल कमी आपके पास कितनी दो सौ की होगी। तो आप बताओ आपके ओवरऑल 375 बढ़ा और 200 कम हो गया, तो दोनों में हिसाब किताब लगाऊं तो आपके पास फर्क कितने का पड़ेगा? बोले गुरुजी 175 आपके प्लस हुआ होगा, है ना, 175 आपके प्लस हुआ। अब ये 175 जो बढ़ा वो हमें टोटल में बांटना है, 100 में बांटना है, तो आपके पास एक पर कितना फर्क होगा, भाग लगा दो 1.75, है ना। तो इसका मतलब एवरेज जो है वो 1.75 से बढ़ जाएगा। एवरेज आपके पास क्या है, 1.75 से बढ़ जाएगा। पहले औसत कितना है, बोले पहले औसत आपके पास 36 है और अभी सैंतीस पॉइंट पिचहत्तर आप बढ़ाओगे तो कितना हो जाएगा, वन पॉइंट आपके पास क्या है, सेवन फाइव बढ़ाओगे तो कितना हो जाएगा, थर्टी सेवन पॉइंट आपके सेवन फाइव। तो ये वाला आपके पास विकल्प जो है वो राइट होगा, बाकी वाले विकल्प जो है वो गलत हो जाएगा।
क्लियर? इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को करना। औसत के बारे में अगर आपको जानकारी है तो आप लगा दोगे। एवरेज वाला चैप्टर अगर नहीं पढ़ा है ना बाबू, तो एवरेज वाला चैप्टर फटाफट पढ़ लो, है ना, क्योंकि जब आप पढ़ लोगे ना तभी बनोगे कांस्टेबल, ठीक है। अगर नहीं पढ़ोगे ना तो कांस्टेबल नहीं बनने वाले। अच्छा चलो इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह आपसे क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर चौदह आपसे कह रहा है कि अर्धवार्षिक रूप से चक्रवृद्धि आपके पास की जाने वाली आठ प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर से निवेशित एक धनराशि एक वर्ष की समाप्ति पर आपके इतना हो जाती है, है ना, मतलब ट्वेंटी थाउजेंड आपके पास टू हंड्रेड एटी, बीस हजार दो सौ अस्सी रुपए हो जाती है। उस धनराशि के लिए वार्षिक रूप से चक्रवृद्धि की जाने वाली उसी ब्याज दर पर दो वर्ष का ब्याज कितना होगा, ये आपसे पूछा है ना। पहली बार तो क्या कर रहा है, बोले अर्धवार्षिक, दूसरी बार कह रहा है कि नहीं रेट ऑफ इंटरेस्ट भी वही रख रहा हूं मैं, और अब की बार आपके पास क्या है, आपको मेरे को ब्याज निकाल कर देना है। ध्यान रखना कंपाउंड इंटरेस्ट का है तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपको सिंपल इंटरेस्ट भी पढ़ना है और आपके कंपाउंड इंटरेस्ट भी पढ़ना है, ये दोनों ही पढ़ना है, है ना। सिंपल इंटरेस्ट अभी मेरा चल रहा है, आपके पास मॉर्निंग में टाइमिंग जो होता है ना दस पंद्रह से क्लास लगती है, दस पंद्रह से आपके ग्यारह पंद्रह तक मैं क्लास लेता हूं मैथ्स की, और ये डायरेक्ट आपके क्या है क्लासरूम से लाइव होती है, है ना। तो आप इस बैच में बैठ सकते हो, यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री है, तो यूट्यूब वासी जितने भी हैं जो आपके पास के मैथमेटिक्स का कोई लाइव बैच ढूंढ रहे हैं, है ना, और जो रेगुलर चल रहा हो, डायरेक्ट क्लासरूम से चल रहा हो, है ना, तो वो आपके लिए बेस्ट है, ठीक है। यहाँ बच्चे बैठे होते हैं, वहां आप बैठे हुए होगे, आराम से पढ़ो। सिंपल इंटरेस्ट चल रहा है, मतलब कल शायद उसकी आखिरी क्लास होगी, है ना, और कंपाउंड इंटरेस्ट स्टार्ट होगा। तो सिंपल इंटरेस्ट आप जो है रिकॉर्डिंग्स में पढ़ लेना, लाइव सेशन में जाकर ऊपर की तरफ चैनल पे मिल जाएगा, लाइव क्लास है हमारी। तो लाइव में मैंने बहुत सारी क्लासें ली हुई है, मतलब बहुत क्लासें ली हुई है, तो वहां पर देख लेना। और साथ में आपके पास कंपाउंड इंटरेस्ट रेगुलर पढ़ लेना। तो ऐसा ही और आपके पास जो सी आई है कंपाउंड इंटरेस्ट वाला जो चैप्टर है वो आपके पास हो जाएगा। अभी चलो बात करते हैं, आप बताओ आठ प्रतिशत यदि आप वार्षिक ब्याज लेते हो और छह महीने में हिसाब करते हो तो चार परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा। बोले यस सर, चार प्रतिशत रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा, क्योंकि वार्षिक ब्याज की दर में आपका ब्याज की दर जो है वो आधा हो जाता है जब आप छह महीने का हिसाब करते हो। तो, तो आप मुझे बताओ चार प्रतिशत का मतलब क्या एक बटा पच्चीस होता है? बोले हाँ सर होता है। इसका मतलब क्या हुआ कि पच्चीस रुपए अगर आप मुझसे लेते हो तो एक रुपए में आपसे ब्याज लूंगा, तो आप मेरे को कितने पैसे दोगे? बोले आप मेरे को छब्बीस रुपए दोगे पच्चीस रुपए के हिसाब पर, है ना। अब एक साल का पूछ रहा है तो एक साल में दो छह महीने आएंगे, और दो छह महीने आएंगे तो पावर ऑफ कंपाउंड आपको पता है ना, पावर ऑफ कंपाउंड कहाँ होती है? ऊपर की तरफ होती है। टाइम आपके ऊपर की तरफ चढ़ा होता है, तभी तो आपके पैसा यूं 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 बढ़ता है यार, है ना, कंपाउंड इंटरेस्ट के अंदर। तो ये आपके पास पावर ऑफ कंपाउंड बिल्कुल ऊपर जाके रुकेगी, पावर टू हो जाएगी, है ना। और अभी ये मान कितना आएगा? बोले ये मान आएगा, ये आपके पास सिक्स सेवेंटी सिक्स बटा सिक्स ट्वेंटी फाइव।
है ना। आप ध्यान ये क्या है, बोले ये जो है ना ये प्रिंसिपल है, ये क्या है, बोले ये जो है ये आपके पास अमाउंट है, मतलब यहां से यहां ये हो जाएगा। अब देखो क्या बोल रहा है कि एक धनराशि एक वर्ष की समाप्ति पर इतने रुपए हो जाती है। तो आप बताओ इसका मतलब जो है वो आपके पास 20280 है, इसका मतलब ये है, है ना। तो अगर इसका मतलब ये है तो क्या मैं एक यूनिट का मतलब निकाल सकता हूं? आप बोलोगे बहुत आसान है सर, इसका इसमें भाग लगा दो, है ना। तो लगाओ भाग यार। अब देखो मैं इसको तीन गुना कर रहा हूं तो छह तीन अट्ठारह, तो लगभग लगभग आपके यहाँ पहुंच रहा है। तो आप देखो इसका तीन गुना करते से ये आ रहा है, तीन छह अठारह का आठ, है ना, और आपके पास एक, तीन सत्ते इक्कीस, एक बाईस, दो, आपके पास क्या है दो, अठारह और दो बीस, है ना। तो ये एक यूनिट का मतलब कितना हो गया, एक यूनिट का मतलब थर्टी है। इसको गिठान बांध के रख लो, एक यूनिट का मतलब आपके पास थर्टी है। अब आप मुझे बताओ अगर एक यूनिट का मतलब थर्टी है, है ना, तो ठीक है। अब चलो मूलधन मूलधन निकालने की कतई जरूरत नहीं है, आपको एक यूनिट का मतलब पता लग गया। अब हम चलते हैं अगले इवेंट पर। अगला इवेंट क्या किया इसने, बोले कि अगर मैं उसी पैसे को दो वर्षों के लिए उसी वार्षिक ब्याज दर पे लगा दूं तो, अब आप बताओ यार, अगर चार प्रतिशत का मतलब आप कह रहे हो कि एक बटा पच्चीस है, तो क्या मैं इसको दो से गुणा करके इसको दो से गुणा कर सकता हूं? इसको दो से गुणा करते से आठ प्रतिशत आ गया, और ये कितना हो जाएगा, बोले गुरुजी ये तो आपके पास क्या है दो बटा पच्चीस हो गया। अब पच्चीस पर दो का ब्याज लेना चाह रहे हो आप, तो कितना हो जाएगा, बोले गुरुजी सत्ताईस, सत्ताईस बटा पच्चीस, सत्ताईस बटा पच्चीस। और चूंकि दो साल के लिए ले रहे हो तो बोले पावर ऑफ कंपाउंड कितना हो जाएगा, बोले सत्ताईस का स्क्वायर करोगे तो 729 हो जाएगा। इसका तो आपके पास 625 सही सही। मूलधन तो आपने छेड़ा ही नहीं ना यार, ये तो मूलधन यहाँ पर है और यहाँ पर ही मूलधन सेम ही है, क्यों जबरदस्ती मूलधन निकाले जब मूलधन आपके पास है वही सेम ही है, है ना। तो अभी बताओ इसके मुकाबले आपके पास क्या पैसा ये हो गया, है ना। तो अगर इसके मुकाबले पैसा ये हो गया तो क्या आप मुझे बता सकते हो कि इंटरेस्ट के रूप में आपको कितना मिला, है ना, इंटरेस्ट इंटरेस्ट के रूप में कितना मिला। तो आप देखो इधर से आपके पास पिचहत्तर तो ये रहे, इधर से पिचहत्तर तो ये रहे, और ये आपके पास क्या उनतीस ये रहे, तो उनतीस में तीस जोड़ देते हैं यार, है ना, तीस जोड़ देते हैं, फिर एक कम कर लेंगे तो फिर उनतीस हो जाएगा। तो अभी आप देखो ये कितना हो जाएगा आपके पास, ये हो जाएगा आपके पास 105, एक कम करेंगे तो 104। तो आप बताओ एक यूनिट का मतलब अगर ये है तो अगर मैं इसको 104 से गुणा कर दूं तो ये आपके पास क्या है 10104, 10।
One zero four, one zero four से गुणा करोगे तो वैल्यू आ जाएगी, बोले हाँ आ जाएगी सर। तो वन जीरो फोर से गुणा करो, जीरो तो ये रहा, अभी आपके पास क्या है, चार तिया बारह, दो, दो यूनिट प्लेस ये रहा, उत्तर ये राइट है, है ना। पूरा गुणा करने की भी जरूरत नहीं है यार, आप तो देखो इधर की तरफ ये जीरो दे रहा है, बोले यस they रहा है, सब दे रहे हैं जीरो, तो गुरु जी सब दे रहे हैं जीरो, है ना। फिर आपके पास टेन प्लेस क्रैक करते हैं, देखो ये आपके पास क्या होता है, जैसे इस तरीके से आप आंसर निकालते हो ना, तो ऐसे आंसर आते हैं आपके, है ना। तो देखो ये आपके पास वन प्लेस होता है, ये टेन प्लेस होता है, ये हंड्रेड प्लेस होता है। इकाई का अंक, दहाई का अंक, सैकड़े का अंक, है ना, ऐसे हजार का अंक ऐसे होता है। तो मैंने इकाई का अंक निकाला जीरो, अब दहाई का अंक निकाल रहा हूँ, टेन प्लेस निकाल रहा हूँ, तो कितना हो जाएगा, तीन चौक बारह, उत्तर कहाँ है, यहाँ पड़ा हुआ, ये रहा आपके पास आंसर, और बाकी वाले आपके पास गड़बड़ हो जाएंगे, है ना। समझ में आई बात को? बस दिख रहा है यार भारी भरकम, बाकी भारी भरकम है नहीं, बड़ा आसान क्वेश्चन है, कंपाउंड इंटरेस्ट पढ़ के जाना, है ना। अभी आप देखना, इसके बाद हम बात करते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, ये देखो आपके पास समय दूरी एवं चाल, है ना। तो समय दूरी एवं चाल ये आपको पढ़ने। अब देखो समय दूरी चाल बेसिकली एक चैप्टर है, हमारे भाइयों ने मिलकर इसको तीन चैप्टर में कन्वर्ट कर दिया है, है ना। अब देखो समय दूरी एवं चाल, एक तो आपके पास टाइम एंड डिस्टेंस जिसको हम कहते हैं ना, टाइम एंड डिस्टेंस, ये आपके पास निकालना। एक वो रेलगाड़ी वाले क्वेश्चन नहीं होते हैं क्या, रेलगाड़ी वाले क्वेश्चन, वो भी पढ़ के जाना। इसके अलावा आपके पास क्या है, एक होता है नाव धारा, है ना, नाव धारा, ये नाव धारा भी पढ़ के जाना, है ना। तो ये तीनों चैप्टर जो है वो एक ही कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है, और समय दूरी एवं चाल। तो समय दूरी चाल को आप इतने अच्छे तरीके से पढ़ना कि ये वाले क्वेश्चन भी लगा पाओ, ये वाले भी लगा पाओ और ये वाले भी लगा पाओ, ठीक है ना। चलो आगे बात करते हैं हम। और अगर आपके पास क्या ये चैप्टर आपने नहीं पढ़े हुए और आप पढ़ना चाहते हो तो आप dj sir classes का ऐप डाउनलोड, वहाँ आपको मेरा इंडिविजुअल मैथमेटिक्स का कोर्स मिल जाएगा। मैं समझता हूँ दुनिया का सबसे सस्ता कोर्स है 149। मुझे खुद को पता नहीं कि मैं 149 में से क्यों दे रहा हूँ, है ना। अभी ऑफलाइन के अंदर तो हम ये चीज़ें नहीं प्रोवाइड करते हैं, लेकिन हाँ 149 रुपीज़ में मिल जाएगा। और मैंने वहाँ आपके पेट भरकर समय दूरी चाल पढ़ाया हुआ है, मतलब फुल पेट भर के। ऑफलाइन बैचों में मैं पेट भर के पढ़ाता हूँ, है ना, साल भर पढ़ाता हूँ। तो यहाँ मैंने पेट भर के पढ़ाया हुआ है। तो अगर आप पेट भरकर आपके पास क्या चैप्टर पढ़ना चाहते हो तो ये 149 में आपको अवेलेबल है पूरे एक साल के लिए। मैं समझता हूँ तुम्हारे कांस्टेबल के अंदर तो बहुत हेल्प कर देगा, अगर आप करना चाहते हो तो आप इस्तेमाल कर सकते हो। वीडियो क्वालिटी ठीक ठाक है, 4K quality से तो अच्छी क्वालिटी क्या लोगे यार तुम, है ना। वैसे भी आप लोग आपके पास क्या है, इसको क्वालिटी डाउन करके देखते हो, है ना, तो कर लेना। चलो अभी देखो इस क्वेश्चन को करते हैं अपन। 400 किलोमीटर की दूरी को एक समान चाल से तय करती है, यदि उसकी चाल को 10 किलोमीटर प्रति घंटा अधिक कर दिया जाए तो आपके पास उसे वह दूरी तय करने में 2 घंटे कम समय लगता है। रेलगाड़ी की चाल कितनी होगी?
दोबारा सुनते हैं। एक रेलगाड़ी 400 किलोमीटर की दूरी को एक समान चाल से तय कर रही है। चलो 400 किलोमीटर दूरी रन कर ली इसने। अब बोलता है यदि उसकी चाल 10 किलोमीटर प्रति घंटा अधिक होती तो वह दूरी तय करने में दो घंटे का कम समय लेती, है ना। रेलगाड़ी की चाल किलोमीटर प्रति घंटा में कितनी है? अब देखना यार इस टाइप के क्वेश्चन के अंदर क्या होता है, एक तो आप क्वेश्चन जैसे बह रहा है वैसे बह जाओ, है ना, और एक आपके पास क्या होता है आप क्वेश्चन को सॉल्व कर लें, है ना। मुझे नहीं लगता कि मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा, है ना, मैं ऑप्शन का इस्तेमाल करूंगा। अभी देखो ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं। आप बताओ यहां से अगर मैं आपके पास क्या है इस जगह से इस दूरी में, है ना, सबसे पहले फॉर्मूला की बात करते हैं। आपको पता है कि चाल क्या होता है, बोले गुरुजी चाल जो होता है वो होता है दूरी बटा समय। चाल जो होती है वो क्या होती है, दूरी बटा समय। ये आप पढ़कर आए हो, इतना तो आपको आता होगा। तो अगर मैं इस डिस्टेंस में अगर मैं स्पीड का भाग लगाऊंगा तो टाइम मिलेगा ही नहीं मिलेगा? बोले हाँ गुरुजी मिल जाएगा। यहां से टी का वैल्यू निकालोगे तो आपके पास डिस्टेंस डिवाइडेड बाई स्पीड निकल जाएगा ना। आप बताओ यार 430 से डिविजिबल है क्या? बोले नहीं, अभी तक तो बेचारे ने बहुत साथ दिया है अपना, है ना, इसलिए आपके पास क्या है, बोले ये नहीं डिविजिबल है, तो इसको इस्तेमाल करने की इच्छा नहीं हो रही। पैंतीस डिविजिबल है, बोले पैंतीस डिविजिबल भी नहीं है, इसलिए इसको इस्तेमाल करने की इच्छा, मैं हिट एंड ट्राई लगा रहा हूँ, ध्यान देना, है ना। अभी पच्चीस की बात करते हैं, बोले यस पच्चीस है, है ना, पच्चीस है। तो अभी आपके पास क्या है, पच्चीस का आप इधर की तरफ बढ़ाओ और पच्चीस में जैसे ही आप दस करोगे प्लस, है ना, क्योंकि देखो उसकी चाल को दस किलोमीटर प्रति घंटा अधिक भी कर रहे हो, तो पच्चीस को दस करोगे तो हो जाएगा पैंतीस, पैंतीस वापस चार सौ से डिविजिबल है। इसका मतलब मेरी ये वाली इच्छा भी इस्तेमाल, मतलब ये वाले ऑप्शन इस्तेमाल करने की इच्छा नहीं हो रही। मैं एग्जाम हॉल में बैठा हूँ और बैठा बैठा सोच रहा हूँ कि क्या करूं क्या ना करूं, है ना। अब देखो यहाँ मेरे को समझ में आया ये, बोले यार ये जा रहा है, अच्छा लग रहा है, है ना। तो आप देखो चार सौ बटा चालीस, है ना, कितना आया, बोले दस घंटे। अब क्या बोल रहा है कि अगर स्पीड को दस और बढ़ा दिया जाए, बढ़ाओ यार क्या दिक्कत है, तो चालीस से पचास कर दो, है ना। तो अभी आपके पास क्या है, चार सौ बटा पचास, आठ घंटे, दस घंटे और आठ घंटे में दो घंटे का फर्क आ रहा है कि नहीं आ रहा? बोले यस सर आ रहा है, यस सर आ रहा है, है ना। इसका मतलब आंसर जो है वो आपके पास क्या हो जाएगा, ये आखिरी वाला विकल्प जो है वो आपका आंसर होगा, है ना, आखिरी वाला विकल्प आपका आंसर होगा। ध्यान रखना यार, बहुत कम संसाधन में बहुत बड़ा अचीव कर लेना, ये बहुत बड़ी बात है, है ना। अगर आप इतने कम समय में कुछ करना चाहते हो, बहुत अच्छा करना चाहते हो, है ना, तो कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट तो डालने ही पड़ेंगे, है ना। अभी इसमें तुम लगाओ माना कि एक्स और ये और वो फलाना ढिकाना, कोई जरूरत नहीं है, है ना। आप मान के चलो कि इसने जो लिखा हुआ है वो सार्वभौमिक सत्य है, है ना, और मैं तेरे साथ हूं, तू जो बोल रहा है वो सही बोल रहा है, बस मैं क्या है इसको क्रॉस कर लेता हूँ, है ना। तो अगर वो सत्य बोल रहा है तो बहुत अच्छी बात है। अब आप बताओ ना, 40 किलोमीटर की स्पीड से 400 का डिस्टेंस ट्रैवल करने में 10 घंटे लगते हैं। इसमें अगर आप 10 का इंक्रीमेंट करते हो तो स्पीड हो जाती है 50 की। 50 से 400 का डिस्टेंस ट्रैवल करने में 8 घंटे लगते हैं और दोनों में 2 घंटे का फर्क आता है। यही तो कह रहा है यार ये, तो उत्तर आपके पास क्या होगा, ऑप्शन ये हो जाएगा। क्लियर? आई होप ये जो आपके पास प्रैक्टिस सेट है वो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। और अगर आपको ये प्रैक्टिस सेट अच्छा लगा है और आपको जो है ये वीडियो देखने में अच्छा लगा और आपने वास्तव में एंजॉय किया, आपने वास्तव में कुछ सीखी सीखा, तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, ठीक है ना। और आप जो है अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है ना। और अगर आप इसी तरीके के वीडियो कंटिन्यू देखना चाह रहे हो ना तो सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो बेल आइकन होता है ना उसे भी आप प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से जल्दी पहुंचे। तो आज के लिए इतना काफी है, बाकी की बातें हम अगली क्लास में करेंगे। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, पढ़िए और याद जरूर करिए, ठीक है। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।